नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है Tenanted और Untenanted Planets, उसके बारे में चर्चा करेंगे और इंडिपेंडेंट हाउसेस क्या होते हैं इसके बारे में भी बात करेंगे। तो ये कुछ ऐसे चीज़ें हैं जिसको लेके काफ़ी सारी कंफ्यूजन है या लोग बहुत सारे सवाल पूछते हैं, तो मैंने सोचा कि चलो ये टॉपिक आज कवर करते हैं। Tenanted, Untenanted और इंडिपेंडेंट हाउसेस क्या होते हैं, ये वीडियो आप पूरा अंत तक देखिए, आपको बहुत सिंपल तरीके से मैं समझाने की कोशिश करूंगा। एक कुंडली के माध्यम से भी आपको बताऊंगा कि किस तरह से ये प्लैनेट्स जो हैं वो रिजल्ट देते हैं। तो आज का जो Tenanted Untenanted Planets है या इंडिपेंडेंट हाउसेस है, उस टॉपिक पे जाने से पहले एक Important Announcement भी है कि हम एक नया बैच लॉन्च करने जा रहे हैं 20 नवंबर 2021 से, जिसकी रजिस्ट्रेशन की जो लास्ट डेट है वो 18 नवंबर है। ये सामने स्क्रीन पे जो आपको नंबर दिख रहा है, आप इसके ऊपर कॉल करके या व्हाट्सएप करके ज़्यादा डिटेल्स ले सकते हैं इस जो नया एस्ट्रोलॉजी का कोर्स हम स्टार्ट कर रहे हैं बैच उसका, तो आप ये जानकारी ले सकते हैं यहाँ से। तो अभी Tenanted और Untenanted Planets और इंडिपेंडेंट हाउसेस के ऊपर चलते हैं। तो इसके इसका बेस जो है, इसकी बेसिक जो जानकारी है, पहले वहां से शुरू करना चाहूँगा। केपी का एक सिंपल रूल है या गोल्डन रूल है कि कोई भी प्लेनेट जो है वो अपने नक्षत्र का रिजल्ट देता है, या आप इसको इस तरह से मान के चलिए कि जो भी कोई प्लेनेट है वो जिस भाव में बैठा है, जिस भाव का वो मालिक है अपनी राशि के द्वारा, उसका रिजल्ट वो किसी दूसरे प्लेनेट के नक्षत्र के रूप में जब अपीयर होगा तब वो डिलीवर करेगा। अब अगर कोई ऐसी कुंडली आपके सामने आ जाए जिसमें कोई प्लेनेट एज अ नक्षत्र लॉर्ड अपीयर ही ना हो, या यूं कहिए कि किसी ऐसे प्लेनेट की हम बात करें जो जिसके नक्षत्र में कोई भी प्लेनेट नहीं है उस कुंडली में, तो उन घरों का रिजल्ट कैसे डिलीवर होगा, इसके बारे में जो जानकारी है वो KP astrology में Tenanted, Untenanted या आप इंडिपेंडेंट हाउसेस से उसको समझ पाएंगे। तो एक चार्ट ले लेते हैं। ये हमने बारह तारीख का बारह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस रात को नौ बज के तीन मिनट का लुधियाना का ये चार्ट बनाया है। तो ये Astro Transit Software मैंने यूज किया है इसमें। तो इसमें आप ये देखें, इस चार्ट को एनालाइज करें, कौन सा ऐसा प्लेनेट है जिसके नक्षत्र में ये प्लेनेट डिटेल्स दी गई हैं, कौन सा ऐसा प्लेनेट है जो एज अ नक्षत्र कहीं अपीयर नहीं हुआ। तो इस में अगर आप ये एस टी एल जो है ये स्टार लॉर्ड का कॉलम देखेंगे तो यहाँ पे आपको मरकरी, बुध कहीं भी एज ए स्टार लॉर्ड नहीं दिख रहा, तो उस और ना ही शुक्र। तो 12/11/2021 को रात को नौ बज के तीन मिनट पे अगर लुधियाना में किसी का बर्थ हुआ हो या हुआ होगा तो उसके मरकरी और वीनस के नक्षत्र में कोई भी प्लेनेट नहीं है। ठीक है, आपको ये नीचे यूरेनस, नेपच्यून, फॉर्चून को भी छोड़ देना है। आपको sun, moon, Mars, Mercury, Jupiter, Venus, Saturn, Rahu, Ketu, इनके नक्षत्र को, स्टार लॉर्ड को एनालाइज करना है। यहाँ पे आपको मरकरी या वीनस कहीं नहीं दिख रहा, तो इसका मतलब है कि मरकरी और वीनस के नक्षत्र जो हैं ये 27 हमारे नक्षत्र हैं। ये 9 ग्रह जिनको हम मान के चलते हैं, 7 ग्रह हैं और 2 छाया ग्रह हैं, इनको सबके तीन-तीन नक्षत्र हैं। जैसे केतु के भाग में अश्विनी, माघा और मूला, ये 3 नक्षत्र आते हैं। शुक्र के भरणी, पूर्व फाल्गुनी, पूर्वाषाढ़ा, सूर्य में कृतिका, उत्तर फाल्गुनी, उत्तराषाढ़ा, चंद्र रोहिणी, हस्ता, श्रावणा, मंगल मृगशिरा, चित्रा, धनिष्ठा, राहु आद्रा, स्वाति, शतभिषा, जुपिटर गुरु, पुनर्वासु, विशाखा और पूर्व भाद्रपद, शनि पुष्यम, अनुराधा और उत्तर भाद्रपद, बुध में अश्लेषा, ज्येष्ठा और रेवती। तो अब इस कुंडली में बुध के अश्लेषा, ज्येष्ठा और रेवती में कोई प्लेनेट अपीयर नहीं हुआ है, उसके क्षेत्र में नहीं चल रहा, और ना ही शुक्र के भरणी, पूर्व फाल्गुनी और पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में या स्टार में कोई प्लेनेट है। तो अब उस कुंडली की तरफ दोबारा चलते हैं। तो अब जब हम इस कुंडली का रिजल्ट बनाएंगे या हम देखेंगे कि मरकरी किन किन हाउसेस का रिजल्ट देगा, क्योंकि मरकरी के नक्षत्र में कोई प्लेनेट नहीं है। तो पहले मरकरी को देख लेते हैं, बुध को देख लेते हैं। तो बुध इस कुंडली में भाव चलित में पंचम भाव में बैठा है, फिफ्थ हाउस में बैठा है, और पहले भाव का और चौथे भाव का ये ओनर है। 3 और 6 राशि जो बुध की है वो इस भाव चलित में लगन में 3 नंबर लिखा है और 6 नंबर लिखा है, जो दूसरी राशि है बुध की वो लिखी है हमारे चौथे भाव में, और बुध खुद बैठा है पंचम भाव में। तो इस कुंडली में बुध जो रिजल्ट देगा एज अ प्लेनेट वो एक, चार और पांच का देगा, वन फोर फाइव। तो Mercury वन फोर फाइव। अब नॉर्मल एस्ट्रोलॉजी में जब हम बात करते हैं कि कोई प्लेनेट जो है Mercury, ये एक चार पांच का रिजल्ट एज अ जब नक्षत्र लॉर्ड कहीं अपीयर होगा तो ये रिजल्ट देगा। अब इस कुंडली में ये एज अ नक्षत्र लॉर्ड कहीं अपीयर नहीं हुआ, तो अब ये अपना रिजल्ट खुद देने के लिए बाध्य है। तो जब किसी प्लेनेट के Untenanted Planet किसको बोलेंगे, वो planet, a planet which has no planet in its nakshatra या कॉन्स्टलेशन, जिसके जो प्लेनेट किसी भी प्लेनेट के स्टार लॉर्ड के रूप में अपीयर नहीं हो, वो अपने ओनरशिप और अपनी प्लेसमेंट का रिजल्ट खुद डिलीवर करेगा, खुद देगा। तो ये हो गया Untenanted Tenanted Planet. अब चलते हैं Tenanted Planets कौन से होते हैं। जिस प्लेनेट में या जिस प्लेनेट के नक्षत्र में कोई दूसरा प्लेनेट हो तो वो अपनी प्लेसमेंट और राशि का रिजल्ट उतनी तीव्रता से नहीं देता, उतने अच्छे से नहीं दे पाता। इसको आप यूं समझिए कि आप मान लीजिए आप हैं, अभी सूर्य की बात कर लेते हैं, सूर्य के नक्षत्र में राहु चल रहा है, तो सूर्य के घर के अंदर राहु आ गया है, सूर्य के एरिया में राहु आ गया है। अब जब आपके घर में कोई आपका गेस्ट आ जाए, कोई दूसरा व्यक्ति आ जाए, तो आपको उसके हिसाब से अपनी दिनचर्या या अपना टाइम स्पेंड करना पड़ता है। तो सूर्य के नक्षत्र में राहु आके बैठ गया तो राहु पहले रिजल्ट देगा, जो डिलीवरी है सूर्य की के रिजल्ट की वो राहु द्वारा दी जाएगी। तो राहु के हिसाब से, राहु की तरह से सूर्य बिहेव करेगा या राहु सूर्य की तरह बिहेव करेगा इस कुंडली में। इसकी दूसरी एग्जांपल ले लेते हैं। इस तरह मंगल की अगर हम बात करें तो जुपिटर गुरु जो है वो मंगल के नक्षत्र में है, तो मंगल जिन जिन भावों को सूचित कर रहा है उन उन भावों का जुपिटर सबसे स्ट्रांगली रिजल्ट देगा। तो जो मंगल इस कुंडली में Tenanted है, Untenanted नहीं है, उसके नक्षत्र में एक प्लेनेट है जुपिटर, तो वो अपने नक्षत्र लॉर्ड की तरह रिजल्ट देगा, अपनी प्लेसमेंट का, अपनी ओनरशिप का इस कुंडली में वो उतनी तीव्रता से रिजल्ट नहीं दे पाएगा, क्योंकि उसके नक्षत्र ऑक्यूपाइड हैं, वो Tenanted है। तो ये Tenanted और Untenanted Planet का जो फर्क है वो आपको समझ में आ गया होगा कि जिस प्लेनेट के नक्षत्र में कुंडली में जब आप बनाएंगे इस तरह से प्लेनेट्स, ये सॉफ्टवेयर बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स में ये सुविधा है जहाँ पे आपको जन्म समय, जन्म तारीख और स्थान भरेंगे तो स्टार लॉर्ड खुद ही कैलकुलेट होके आ जाता है। ये सॉफ्टवेयर जो हम यूज कर रहे हैं ये Astro Transit के द्वारा मैं आपको बता रहा हूँ। तो स्टार लॉर्ड यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ मरकरी और वीनस नहीं अपीयर हुए। अब वीनस के रिजल्ट को चेक कर लेते हैं। वीनस जो है वो इस कुंडली में भाव चलित में छवें सिक्स्थ भाव में है, उसकी दो राशियां दूसरी और सातवीं, पंचम भाव में है सात नंबर और दूसरी राशि है बारह भाव में। तो शुक्र इस कुंडली में पांच, छह और बारह का रिजल्ट देगा, लेकिन क्योंकि ये प्लेनेट भी Untenanted है, इसके नक्षत्र में भी शुक्र के किसी भी नक्षत्र में शुक्र के भरणी, पूर्व फाल्गुनी या पूर्व पूर्वाषाढ़ा में कोई भी प्लेनेट नहीं है, इसलिए शुक्र भी अपना रिजल्ट जो है वो खुद ही डिलीवर करेगा एज एन Untenanted Planet. तो शुक्र भी इस घर कुंडली में पांच, छह और बारह का रिजल्ट अपने द्वारा ही देगा। अब ये हो गई कहानी Untenanted और Tenanted Planets की। इसके अलावा इस जन्म कुंडली में जो हमने बनाई है सभी के सभी प्लैनेट्स जो हैं उनके नक्षत्र में कोई ना कोई प्लेनेट है। जैसे गुरु के नक्षत्र में सूर्य है, राहु के नक्षत्र में चंद्र है, मंगल के नक्षत्र में गुरु है, केतु के नक्षत्र में शुक्र है, चंद्र के नक्षत्र में शनि है, सूर्य के नक्षत्र में राहु है और शनि के नक्षत्र में केतु है। तो इन दो बुध और शुक्र, मरकरी और वीनस के अलावा कोई भी प्लेनेट ऐसा नहीं है जिसके नक्षत्र में कोई प्लेनेट नहीं चल रहा। तो एक, चार, पांच और पांच, छह, बारह इन हाउसेस को ये दो प्लैनेट्स खुद ही रिप्रेजेंट करेंगे। जहां पे ये अपीयर होंगे वहां पे इन्हीं हाउसेस का अपनी प्लेसमेंट का और उसका रिजल्ट देंगे, क्योंकि ये एज अ नक्षत्र कहीं पे अपीयर नहीं हुए।
तो अब बात आती है इंडिपेंडेंट हाउसेस, ये कॉन्सेप्ट क्या है? तो इंडिपेंडेंट हाउस दोस्तों इस तरह से आप इसको समझोगे, जब हमने किसी प्लेनेट को देखा कि वो Untenanted है, इस तरह का है जैसे मरकरी और वीनस है, इनके नक्षत्र में कोई भी प्लेनेट नहीं है। अब ये तो हमने देख लिया कि ये एज अ स्टार लॉर्ड कहीं अपीयर नहीं हुए, तो हमने इन प्लैनेट्स को Tenanted या Untenanted की कैटेगरी में रख लिया कि आपके घर में कोई मेहमान है या नहीं है। अब जो इनकी राशियां हैं ये प्लैनेट्स की, जैसे बुध की तीन और छह राशि है, तो अगर तीन और छह राशि जिस भाव में पड़ी है, जिस भाव में लिखी है, उस भाव में अगर कोई और प्लेनेट नहीं है, तो ये जो उन भावों के रिजल्ट इंडिपेंडेंटली बहुत ज्यादा स्ट्रांगली बुध देगा। तो बुध की स्ट्रांगली जो सिग्निफिकेशन आएगी वो पहले भाव की और चौथे भाव की आएगी एज एन इंडिपेंडेंट हाउस। ये हो गए Untenanted और एक और चार हाउस, क्योंकि पहली राशि तीन नंबर में कोई प्लेनेट नहीं है और चौथे भाव में बुध की जहां दूसरी राशि पड़ी है, बुध की तीन और छह राशि के अंदर कोई प्लेनेट नहीं है। पहले हमने नक्षत्रा चेक किया Tenanted Untenanted को देखने के लिए, फिर इंडिपेंडेंट हाउसेस को देखने के लिए हमने उनकी राशियां देखी, जिस जो प्लेनेट Untenanted है उसकी क्या राशि खाली है, अगर उसकी राशि में कोई नहीं है तो वो अपनी राशि का जो रिजल्ट है वो भी बहुत स्ट्रांगली से देगा। तो उन हाउसेस के, उन भावों का रिजल्ट भी इंडिपेंडेंटली देगा, जो कि एक और, और चार निकल के आया। अब हम शुक्र का इसी तरह से चेक करेंगे। शुक्र का अगर हम देखें तो शुक्र बैठा है छठवें भाव में, इसकी राशि पंचम भाव में है जहां पे चार प्लेनेट बैठे हैं। जो लिब्रा राशि है, सात नंबर राशि है शुक्र की, उसमें सूर्य, मंगल, बुध और केतु बैठे हैं। तो सातवें भाव का रिजल्ट ये इंडिपेंडेंटली नहीं दे सकता। शुक्र की जो पहली राशि है टॉरस, वो खाली है, तो बारह, बारहवें भाव में ये दो नंबर लिखा है, तो बारहवें भाव का जो रिजल्ट है वो शुक्र देगा इंडिपेंडेंटली ट्वेल्थ हाउस का।
ये है मरकरी के इंडिपेंडेंट हाउस और ये है वीनस का इंडिपेंडेंट हाउस। तो ये जब कोई प्लेनेट Untenanted होगा तो हम उसकी राशियां देखेंगे, उसकी जो जौन सी राशि खाली होगी, जहां पे कोई प्लेनेट नहीं होगा, उस भाव को हम इंडिपेंडेंट हाउस मान के उसका रिजल्ट स्ट्रांगली यूज करेंगे, यूटिलाइज करेंगे। अब एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है, जब ये प्लेनेट Untenanted हैं और इंडिपेंडेंट हाउसेस भी हैं तो ये रिजल्ट कहाँ कहाँ पे डिलीवर करेंगे, इनका इम्पैक्ट कहाँ कहाँ पे आएगा, किस किस प्रेडिक्शन में हम इसको यूज करेंगे। तो दोस्तों इसको हम यूज करेंगे जहां जहां पे ये खुद ऑपरेट होंगे वहां पे। अब इसको सबलॉर्ड लेवल पे भी चेक करेंगे, जैसे मरकरी वीनस के सब में है, वीनस एक Untenanted Planet है, तो वीनस अपनी जो सिग्निफिकेशन है वो बहुत स्ट्रांगली मरकरी के सबलॉर्ड के रूप में देगा। तो किन किन भावों की देगा? वीनस ट्वेल्थ हाउस की स्ट्रॉन्ग सिग्निफिकेशन देगा जो उसका इंडिपेंडेंट हाउस है। पांच छह बारह का तो वो रिजल्ट देगा, लेकिन बारहवें भाव का रिजल्ट वो स्ट्रांगली देगा एज अ सबलॉर्ड, क्योंकि वो Untenanted प्लस इंडिपेंडेंट हाउस है, तो उसकी जो पावर है ट्वेल्थ हाउस की वो बहुत इंक्रीज हो जाएगी। अब इसी तरह मरकरी एक दूसरा Untenanted Planet है, तो मरकरी वीनस जो प्लेनेट है वो मरकरी के सबलॉर्ड में है। तो ये Untenanted Planets जहां पे सबलॉर्ड की तरह अपीयर होंगे वहां पे अपने द्वारा सूचित किए गए भावों का, अपनी प्लेसमेंट का, अपनी राशियों का और अपने इंडिपेंडेंट हाउसेस का रिजल्ट बहुत स्ट्रांगली देंगे। तो शुक्र इस कुंडली में बुध के द्वारा सूचित किए गए एक और चार भाव के वन और फोर जो इंडिपेंडेंट हाउस है उसका रिजल्ट बहुत ज्यादा स्ट्रांगली देगा, और बुध की जो कंप्लीट सिग्निफिकेशन है वन फोर फाइव, इसका ये सूचक तो बनेगा ही। तो ये है दोस्तों कुछ ऐसे हिडन सीक्रेट्स, ऐसी चीजें जो शायद किसी एक किताब में या कहीं आपको ऐसी मिलेंगी नहीं जिस तरह से मैंने आपको बताई। और Tenanted, Untenanted Planets और इंडिपेंडेंट हाउसेस की यूटिलाइजेशन कुंडलियों में, प्रेडिक्शन में हमारी आने वाली वीडियोस में हम करेंगे। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल Subscribe नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को तुरंत Subscribe कर लें।
नेक्स्ट बैच की डेट मैंने आपको पहले भी बताई थी, फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि 20 नवंबर 2021 से हम इस साल का लास्ट बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं KP astrology, प्रेडिक्टिव एस्ट्रोलॉजी और बिना किसी मिलावट के आप कृष्णामूर्ति पद्धति को सीखना चाहते हो तो आप इस दिए हुए नंबर पे जरूर संपर्क करें। तो आई होप कि आज जो मैंने ये टॉपिक कवर किया, Tenanted, Untenanted और Independent Houses, ये आपको इस सिंपल सरल कुंडली के माध्यम से मैंने बताने की कोशिश की, तो ये आपको अच्छा लगा होगा। आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और Subscribe जरूर कीजिए। Thank you very much.